बड़े बुजुर्गों द्वारा बताई गई ध्यान रखने योग्य कुछ ज़रूरी बातें। एक, घास पर सीधे या फर्श पर नंगे पैर न घूमें। दो, अगर आपके बाल गीले हैं तो उन्हें सुखाने के बाद ही टू व्हीलर पर निकलें। तीन, अल सुबह गर्म पानी ज़रूर पिएं। चार, नहाने के लिए ठंडा पानी न लें, गर्म पानी से स्नान करें। पाँच, ठंडी हवा सीधे कान में न जाने पाएं, मफलर, स्कार्फ आदि से खुद को बचाएं। सिर और छाती भी ढकी होनी चाहिए। छः, गर्म तासीर वाली चीज़ों का इस्तेमाल बढ़ा दें, जैसे गर्म मसाले, अजवाइन, लौंग, जीरा, मेथी दाना, बड़ी इलायची आदि का काढ़ा बनाकर भी पिया जा सकता है। सात, सुबह शाम अदरक वाली चाय भी फायदेमंद होती है। आठ, ठंडी और फ्रिज से निकली चीज़ों को न खाएं तो ज़्यादा अच्छा होगा। नौ, खट्टी चीज़ें जैसे दही और नींबू के साथ ही चावल, पोहे, दूध और देसी घी जैसी चीज़ों से कफ भी हो सकता है। दस, इस मौसम में इस्तेमाल करने के लिए नारियल तेल की जगह सरसों का तेल ज़्यादा उपयुक्त है। नौ, खट्टी चीज़ें जैसे दही और नींबू के साथ ही चावल, पोहे, दूध और देसी घी जैसी चीज़ों से कफ भी हो सकता है। दस, इस मौसम में इस्तेमाल करने के लिए नारियल तेल की जगह सरसों का तेल ज़्यादा उपयुक्त है। ग्यारह, सारे गर्म मसाले सर्दियों में किसी वरदान से कम नहीं होते हैं। एक तो इनके इस्तेमाल से शरीर को पर्याप्त गर्मी मिलती है और यदि किसी वजह से सर्दी हो जाए तो ये शरीर पर जादुई असर पैदा करते हैं। ये शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में भी अहम भूमिका निभाते हैं। अतः इन चीज़ों का सेवन अवश्य करें। इस लेख में उल्लिखित सलाह और सुझाव सिर्फ सामान्य सूचना के उद्देश्य के लिए हैं और इन्हें पेशेवर चिकित्सा सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। कोई भी सवाल या परेशानी हो तो हमेशा अपने डॉक्टर से सलाह लें। धन्यवाद।